आज मैं आपको एक कहानी तीन भेड की सुनाऊंगी जिनों ने अपनी जान की रक्षा अपनी चालाकी से की है शरली, बरली, करली तीन भेड थे वे भाई अपने जंगल में रहते थे उनका एक बहुत सुन्दर भूसे का घर हुआ करता था कुछ दिन बाद एक चालाक लोमडी उनके घर के सामने रहने आ गए तीनों भाई बहुत डर गए शरली, बरली, करली ने सोचा कि हमें कुछ करना चाहिए नहीं तो ये भेड हमें खा लेगा वो हमें खा जाएगा उन्होंने सोचा कि इस भूसे के घर को तो वो कभी भी तोड सकता है हमाई कभी भी खा सकता है क्यों न हम एक सुन्दर एंट और पत्थर का घर बनाए एक मजबूत घर बनाए तो तीनों भाईयों ने मिलकर एक बहुत ही सुन्दर और आकरशक घर बनाया इंट और पत्थर का बहुत ही प्यारा घर बनाया तीनों भाई उस घर में रहने लगे पर उस भेड़िये को उससे कोई फरक नहीं पड़ता उसने कहा मैं फिर भी तुम तीनों भेड़ों को पकड़ लूँगा शरली बल्ली करली ने सोचा कि अब हमें कोई न कोई रास्ता तो निकालना चाहिए एक दिन वो भेड़िया उनके दर्वाजे पर आकर जोर जोर से खटखटाने लगा खोलो दर्वाजा खोलो मुझे अंदर आने दो शरली बल्ली करली ने दर्वाजा नहीं खोला वह अंदर बहुत ही डरे हुए थे सोचे अब हमें और कोई तरीका निकालना पड़ीगा क्योंकि यह ऐसे नहीं आएगा तो कोई और तरीके से अंदर आएगा फिर उन्होंने अपने भटी में लकडियां जलाई सोचा यदि लोम्डी यहां से नहीं आ सकी तो उपर भटी की तरफ से जरूर आएगी तो उन्होंने उसमें लकडियां डाल कर जला दी लोम्डी ने यही कोशिश की उसने उपर चढ़ा घर के और धीरे धीरे भटी की तरफ जाने लगा जैसे ही वो नीचे आया तुरंट भटी में गिर गया आँ चलाने लगा बचाओ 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 ऐसे करके वो घर का दर्वाजा खोला और भाग गया वहां से उधर से देखकर सारी तीनों बेड़ बहुत खुश हो गए शरली बर्ली करली ने बहुत खुश हुए और अपनी चलाकी से उस भेरिये को वहां से भगा दिये उन्होंने अपनी जान की रक्षा कर ली अपनी चलाकी से इसलिए बच्चों अपने हमेशा चलाकी ही काम आती है हमें हमेशा अपनी बुद्धी का इस्तिमाल करना चाहिए